नमस्कार दोस्तों, Manu's creative garden में आपका स्वागत है। तो जैसे कि आपको पता है कि कबाड़ से जुगाड़ garden है मेरा और इसमें मैंने सभी waste material से ग्रो बैग बनाकर इन प्लांट्स को लगाया है। मैंने अपने छत पर ऐसे प्लांट्स लगाए हैं जो कि फुल सनलाइट में रह सकें और उनकी ग्रोथ भी अच्छी हो। तो इसमें मैंने बोगनविला है और ये सब्जियों वाले प्लांट्स मैंने सारे अपने छत पर ही लगा रखे हैं और हिबिस्कस के प्लांट्स हैं, डबल चांदनी है, मोगरा है और काफ़ी सारे और गोरी चोरी का प्लांट्स है, अलग-अलग कलर की बोगनविला है, काफ़ी सारे कलर की बोगनविला मेरे garden में है और मैं इनके एक-एक प्लांट लाई थी और एक प्लांट से मैंने कटिंग के द्वारा काफ़ी सारे प्लांट्स कर लिए हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि घर में जो भी waste material होता है उस सब का यूज़ मैं अपने garden में कर लेती हूँ। और ये देखिए, जिसमें अमरूद का ये प्लांट लगा हुआ है, ये भी मेरा एक कूलर था वेस्ट, इसका भी मैंने प्लांटर बना लिया है और काफ़ी हेल्दी ये मेरा प्लांट चल रहा है। और यहाँ देखिए, ये तो आपने पहले भी मेरी वीडियो में देखा है, छोटा सा फाउंटेन ये खुद ही मैंने बनाया है। और आज जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में, वो ये साइकिल है। ये मेरे बेटे की साइकिल है और काफ़ी साल हो गए इस साइकिल को और आपको ये अब अच्छी कंडीशन में दिख रही है, लेकिन जब ये साइकिल का मैंने प्लांटर बनाया तो ये इतनी बुरी तरह से टूट चुकी थी। जब मैंने इसे ठीक करवाने के लिए भेजा तो जो दुकान वाले थे मिस्त्री, उन्होंने ये कह दिया कि इसका कुछ नहीं हो सकता क्योंकि इसका हैंडल वगैरह सब कुछ टूट गया था। क्योंकि ये मेरे बेटे की साइकिल है तो मैंने इसे बिल्कुल भी कबाड़ी को नहीं दिया। मैंने सोचा किसी भी तरह से मैं इस साइकिल को खुद ही ठीक करूँगी। दोस्तों, जब मैंने इसका ये प्लांटर बनाया तो जब मेरा चैनल नहीं था, यूट्यूब पर मैं नहीं थी, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना सकी। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से मैंने इसका प्लांटर बनाया। और इसका कलर बहुत ही डल हो गया था, काफ़ी साल हो गए थे इस पर कलर किए हुए, तो आज मैंने इसको बिल्कुल नया कर दिया है। किस तरह से इसको मैंने नया बनाया है ये देखिए, इसमें मैंने जो मेरे पास कलर रखे हुए थे वो सब कलर मैंने इस पर कर दिए हैं और ये एकदम बिल्कुल नई हो गई है। दोस्तों, इसका ये ऊपर का हैंडल टूटा हुआ था, इसको मैंने सीमेंट से जोड़ा है, सीमेंट से इसको फिक्स किया है और जो लोहे के पतले वाले तार आते हैं उनसे मैंने ये साइड में जो लकड़ी की फट्टियां हैं इनको लगाकर इसे मैंने पहले सीमेंट से फिक्स किया, फिर मैंने लोहे के तार से इसे सपोर्ट देने के लिए दोनों तरफ ये फट्टियां लगाई। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि ये प्लांटर मैंने इसके ऊपर किस तरह से फिक्स किए। और आज मैंने इस पर किया है कलर, कलर करके मैंने इसको बिल्कुल नया बना दिया है क्योंकि बहुत टाइम हो गए हैं इस साइकिल को और अब तो मेरा बेटा भी काफ़ी बड़ा हो गया है। और ये देखिए, एक प्लास्टिक का डब्बा था, उस डब्बे को मैंने ऊपर से कट किया और ऊपर से कट करने के बाद जो ये साइकिल की गद्दी थी, ये पूरी तरह से टूट चुकी थी, इसकी गद्दी को निकाला और जो ये लोहे का स्टैंड था, इस स्टैंड पे मैंने सीमेंट से इस डब्बे को फिक्स किया और फिर लोहे के पतले वाले तार से मजबूती देने के लिए इसे अच्छे से बाँध दिया। और उसके बाद मैंने इसे एक हनी बी का लुक दिया इस डब्बे को और इस तरह से प्लास्टिक के दो मैंने कान बनाए, ऊपर लगा दिए, आगे मैंने हनी बी का ये फेस बना दिया। तो इस तरह से ये प्लांटर मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया। और इस पर मैंने फिर कलर कर दिया। कलर काफ़ी डल हो चुके थे, काफ़ी पुरानी ये लग रही थी तो आज मैंने इस पर कलर करके इसे नया बनाया है। इसमें मैं प्लांट्स भी लगाऊंगी। और ये देखिए आगे ये एक जो सोन पापड़ी के मिठाई के डब्बे आते हैं, उसका मैंने ये आगे बॉक्स रखा और बॉक्स भी मैंने इसे सीमेंट से फिक्स किया और पतले वाले लोहे के तार से। और आगे मैंने अपने बेटे का नाम लिखा है प्रिंस चौधरी, क्योंकि ये उसी की साइकिल है। और इस तरह से मैंने वाइट कलर इस पर कर दिया है। और वाइट कलर करने के बाद जो ये तार है इन पर मैं ब्लैक कलर करूँगी। और जब बनाया मैंने ये प्लांटर कंप्लीट हो गया तो बहुत ही ये ज़्यादा सुंदर लगा। और ये वही टूटी हुई साइकिल है जिसको मैंने ठीक किया। तो मैं इस तरह से जो भी waste material होता है उसे मैं फेंकती नहीं हूँ। और ये तो मेरे बेटे की साइकिल है तो इसे तो मुझे अपने garden में रखना ही था। और इस तरह से मैंने ये तैयार किया है। और आपको ये मेरा प्लांटर कैसा लगा साइकिल का तो आप कमेंट करके बताना। और इस तरह से मैंने ब्लैक ब्लैक धारियाँ कर दी हैं और ये बिल्कुल हनी बी का बहुत ही सुंदर प्लांटर बन के तैयार हो गया है। और ऊपर मैंने इसमें मिट्टी भर दी है और इसमें मैं प्लांट लगाकर भी दिखाऊंगी आपको कि मैंने इसमें कौन से प्लांट्स लगाए हैं। तो मेरे garden में बेबी सनरोज़ काफ़ी सारे बेबी सनरोज़ के प्लांट्स हैं, वांडरिंग जू के प्लांट्स हैं। तो मैं सोच रही हूँ वही लगाऊंगी क्योंकि मुझे इसे टेरिस पर रखना है, नीचे बिल्कुल भी जगह नहीं है। नीचे भी मेरे काफ़ी सारे प्लांट्स हो गए हैं तो घर वालों की भी डांट पड़ती है कि पूरे घर में प्लांट प्लांट्स कर दिए, मिट्टी कर दी। तो एक बात बताऊं दोस्तों, गार्डनिंग के लिए बहुत कुछ सुनना भी पड़ता है और जब ज़्यादा दिक्कत होती है जब ये शौक़ आपका अपना हो, अकेले का हो। और लेकिन मैं हिम्मत नहीं हारती हूँ, मैं भी जो मुझे करना है मैं उसे करती ज़रूर हूँ। तो ये देखिए वांडरिंग जू और बेबी सनरोज़ की कटिंग मैंने अपने garden से ली है। फ्री की ही ये मेरे प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। फ्री का ये मेरा प्लांटर है और वेस्ट ये डब्बे हैं, इनका मैंने ये प्लांट बना, प्लांटर बना लिया। तो ये देखिए साइकिल स्टैंड का प्लांटर ये आपको कैसा लगा। ये देखिए तार से मैंने मजबूती से इसे यहाँ फिक्स कर दिया और इसमें मैंने कंपोस्ट अच्छे से मिला दी है, क्योंकि छोटे-छोटे प्लांटर हैं, बार-बार इसमें खाद नहीं दी जाती है, लिक्विड तो मैं देती रहती हूँ। और इसमें अब मैं आपको प्लांट्स लगाकर भी दिखाऊंगी। और मैंने कोल्ड ड्रिंक की बोतल से ये जो वाइपर होते हैं टूटे हुए, इनमें फिक्स करके ये देखिए इस तरह से मैंने ये स्टैंड वाले प्लांटर बना रखे हैं। कितना प्यारा ये फूल खिला हुआ है। और इसमें मैं वांडरिंग जू लगाऊंगी और पीछे जो प्लांटर है उसमें मैं बेबी सनरोज का प्लांट लगाऊंगी। तो देखिए दोस्तों, फ्री में ही मेरे garden में ये एक डेकोरेशन वाला पीस तैयार हो गया है बनके। और आप बताइए ये आपको कैसा लगा। तो और पीछे मैं इसमें बेबी सनरोज़ का प्लांट लगाऊंगी। और देखिए इस तरह से मैंने दोनों प्लांटर में प्लांट लगा दिए हैं। आप बताइए कितना सुंदर ये देखने में लग रहा है। और दोस्तों अब आपको मैं बताती हूँ कि मैंने थोड़े से ये प्लांट्स मंगाए थे नर्सरी से गर्मियों के लिए, क्योंकि समर में ये जो नाइन ओ क्लॉक वाले हाइब्रिड के प्लांट होते हैं, हाइब्रिड वाले बहुत ही ज़्यादा इसमें सुंदर फूल खिलते हैं, कलरफुल, और इसे हम फुल सनलाइट में रख सकते हैं, यानी छत पर लगाने के लिए ये बेस्ट प्लांट है। और गर्मियों में इसे फूलों का राजा भी कहा जाता है। और पांच कलर के मैंने ये प्लांट्स मंगाए हैं और ये मुझे उसने ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के दिए हैं। और हमारे यहाँ तो ये महंगे मिलते हैं प्लांट्स, कहीं पर ये टेन रुपीज़ के मिलते हैं। और तो कोई बात नहीं, लेकिन मुझे तो ये लेने थे, अपनी गर्मियों में प्लांट मुझे चाहिए थे फ्लावरिंग वाले। और ये हाइब्रिड विनका के मैंने दो प्लांट लिए हैं। एक बार मेरे पास काफ़ी सारे हाइब्रिड विनका के प्लांट्स हो गए थे और इनमें फंगस लग के सारे ही मेरे ख़राब हो गए थे, तब से मैंने ये प्लांट्स नहीं लिए, लेकिन इस बार मैंने ये दो प्लांट अपने garden में ऐड किए हैं। और अब मैं इसकी सॉइल बनाकर आपको इनकी रिपोर्टिंग करके भी दिखाती हूँ, क्योंकि दो दिन हो गए हैं मुझे ये प्लांट्स मंगाए हुए। ये देखिए अच्छे से कंपोस्ट और सैंड मिक्स करके मैंने ये ग्रो बैग तैयार कर लिए हैं। ये भी मेरे waste material के हैं और इसमें मैं ये विनका के प्लांट लगाऊंगी। तो आप बताना ये प्लांट आपको मेरे कैसे लगे, क्योंकि फुल सनलाइट ये रहने वाले प्लांट हैं फुल सनलाइट में, और धूप में इनका कुछ नहीं बिगड़ता है। और क्योंकि मेरी छत पर नेट वगैरह कुछ नहीं है तो मुझे ऐसे ही प्लांट्स अपनी टेरिस के लिए चाहिए थे। और बहुत सुंदर सुंदर इसमें फूल आते हैं। और जो ये हाइब्रिड विनका का प्लांट है, देखिए दोस्तों, इसे जो मई जून जुलाई की तेज़ गर्मी होती है उससे इसे बचाना है, इसे थोड़ा शेडी एरिया में रखना है और इसको मैं वहाँ रखूँगी जहाँ पर इसे सुबह की सिर्फ एक दो घंटे की ही धूप मिले। और इसके बाद जो ये नाइन ओ क्लॉक वाले हैं हाइब्रिड के, और इनको मैं फुल सनलाइट में रखूँगी और इस तरह सभी पोट में मैंने ये प्लांट्स लगा लिए हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी ये बताना, और जो भी मैं प्लांट्स मंगाती हूँ अपने garden में कुछ बनाती हूँ करती हूँ वो सब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताना कि आपको मेरे ये प्लांट कैसे लगे और साइकिल का प्लांटर आपको कैसे लगा। तो दोस्तों समर में अगर आप नर्सरी जा रहे हों और प्लांट्स ख़रीदने की सोच रहे हैं तो ये प्लांट्स तो आप ज़रूर लाएं, क्योंकि बहुत ही आ, आ, कम केयर वाले प्लांट्स होते हैं और फूल भी इन पर भर के आते हैं। ये देखिए, और सभी को मैंने इन गमलों में रिपोर्ट कर लिया है अच्छे से। एक बार मैंने इसमें कंपोस्ट मिला ली है और अब मैं इनमें हर पंद्रह दिन बाद लिक्विड फर्टिलाइज़र दूंगी और वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये देखिए दोस्तों, और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें। जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, happy gardening, खुश रहिए।